वेलकम टू मैं चैनल आज नया टापिक लेका आया आपका सामने कैस्टों से रड़ी करने का प्रोसेस क्या है उसका प्रोसीजर क्या है मैं आपका साथ शेड़ करना चाहता है यही अब देखना सपोसें कैस्टिंग बन्द हो गया कैस्टिंग बन्द होने का बाद है और कैस्टिंग उपन होने तक है क्या क्या करना हैं उसके बाद हैं अभी कैस्टिंग वोपने होने का बाद हैं कैस्टिंग क्लोज होने तक हैं क्या क्या करना है मैं आपका साथ हैं जो पॉइंट से शेर करना चाहता हैं सुनिएगा हैं क्या एक्च्टिंग वोने का बाद हैं कि सबसे पाले तैप ओल का कंडिशन क्या हैं अब्जर्वेशन करना हैं इसका मतलब है कि मटगन मेशन जैसा बंद की है उसका मास है फुल प्रेजर से अंदर गया है कि नहीं लेकेज़ होए यह estimation करना चाहिए, जैसा madgan mass है, full length का अनुसार है, mass push करना चाहिए, full mass होने का बाद है, tap hole है, जो condition है, अपना madgan mission निकलना का बाद है, उसका tap hole का condition क्या है, देखना है, उसका pace है, बिल्कूल jam नहीं होना चाहिए, उसको अच्छा से साप करना है, runner maintenance है, जितना time लगेगा, maintenance मतलब नार्मल है, जो अपना runner का scrap है, जितना वहाँ पढ़ा हुआ, वो सब निकलना है, यह सब निकलने का बाद है, tap hole में, जो central line हाई की नहीं है, identify करना, central line है, अमेशा याद रखना चाहिए, जिस position में डिल्ल लगा रहा है, every casting है, वही central line में डिल्ल लगाना चाहिए, अभी यह 22-25 minutes में जितना runner है, अभी jam निकल सकते हैं, पुरा निकलना अच्छा से, निकलना का बाद है, साइड में runner जो बालू लगाना है, बालू, सब कुछ लगाना चाहिए, यह सब उने का बाद है, अपना main चीज़ें, sport condition का है, slack runner है, प्रोपर क्लियर हुआ है कि नहीं है, ब्लोइंग बॉक्स का सामने, वो बोल्स क्लियर है कि नहीं है, यह सब देखना, cash house में जो ओपन करने जाएंगे, जो भी है, यह GP का condition क्या है, अभी ट्रैपीट का condition क्या है, बैपास runner का condition क्या है, ब्लोइंग बॉक्स का सामने, cold runner का ट्रैनेजी एरिया कंडिशन का है, यह सब observation करना है, साथ साथ में, लैड लेंग, नीचे, हाई के नहीं है, यह सब देखना है, मैटल डेम कैं कंडिशन का है, स्लैक डेम का कंडिशन के है, यह सब देखना है, और आक्सिंजन का pressure है, अभी डिल ट्राट से, अगर कैस्टिंग कोलने पाएगा, तो आक्सिंजन करना पढ़ेगा, आक्सिंजन प्रेजर हैं या शूट करना है फुल प्रेजर अब मिल रहा है कि नहीं है लाओ रहें उसमें ट्रिलिंग मिशन है मटगन मिशन है अभी प्रॉपर वर्किंग करनीश नहीं कि नहीं यह सब देखना है सबसे पहले मटगन नौजिल है अभी फुल प्रेजर का साथ है टैप होल में मास जाना चाहिए बंद करना टाइम है नौजिल अच्छा से क्लीनिंग करना है अभी मटगन नौजिल है अच्छा से क्लीनिंग करने का बाद है अभी उसमें मास है जितना बैक डालना है उतना बै आप नाजल तक मास लेना है मठ्गन मेशन भी डड़ी होना चाहिए नाजल तक मुश करके चोड़ना है कभी-कभी गन्फिज हो जाता है मास पुशिंग नहीं करता है टैप फोल बंद करना है जाएगा नाजल जाम हो जाता है नाजल 100% है, कंडिशन ठीक होना चाहिए, डिल राड भी है, जितना वहाँ डिल राड चाहिए, उतना डिल राड वहां रखके, अपना पोकिंग राड जो भी है, कैस्टिंग कोलने का बाद है, अगर पोकिंग राड से डिल लिंग जैसा पोकिंग करना होगा, तो दिल मेशन वोंकेंग राड क्रांग बशीड रखना चाहिए कि फुर्वी गैस्टिंग गिन्वनक जाएंगे जैने टाइम में आप यह देखना राइंगा पहектив ही नहीं है अभिस्क्याने से देखने तर्श देख्द लधागैंक के Municipal मदशन कर सूरा नहीं तर समें देखने हैं आभी सेंट्रल लाइन सही एकने हैं सेंट्रल लाइन में टैप ओलू 90 mm राने से 45 mm लेंट में मतलब 45 mm में सेंट्र पॉइंट में डिल लगा के डिलिंग करना जनरली डिलिंग एट टू 15 मिनिट्स टाइम लगता है 2.523 मेटर डिलिंग करना के लिए कम से कम है 8-15 मिनिट्स लगेगा 8-15 मिनिट्स का अनसार है आपना ये कैस्टिंग कोलना चाहिए अभी सबसे पाहले अभी वो कैस्टिंग में जितना टाइम में में मेटल आ रहे हैं कंक्लूजन भी आना चाहिए टैप वो लें सेंट्रल लाइने डिल लगाने का पाद है एक ही चीज़ देखना है कैस्टिंग कोलना है कैस्टिंग ऐसी कंडिशन में कोलने से अपना ये जोग ओपिन टूब क्लोज क्लोज टूब क्लोज है जितना टाइम मेंटेन करना है उतना टाइम मेंटेन होई जायेगा मतलब तेट गंटा से दो गंटा रने से बारा क्यास्टिंग का अनुसार है अपना 24 आवर्स में मैंग्समो प्रोटेक्टिविटी गेनिंग करेगा कैस्टिंग ये कुलने टाइम में अभी बंद कुलने टाइम में अब्जरवेशन पॉइंट जो भी है कैस्टिंग कुलने टाइम में भी रना चाहिए कभी कभी स्लेट में प्रपर स्लेग ना नहीं आता है ये स्लेगन प्रपर स्लेग क्यों नहीं मौन्तरिंग करना चाहिएven अभी स्लैग में या फीवो असे वो टू रने से बंद करना टेम में जो खामपोंड टैपोल सामने एकुमिलेटोने से नेश्ट कैस्टिंग कोनने टाइम में दिख्कत होगा अगर ओ लेयर रने से अपना कैस्टिंग बंद करने से पाले उसको अच्छा से मैनुबल पोकिंग करके अच्छा से ड्रैप लोल लेके कैस्टिंग बंद करना ऐसा अब कैस्टिंग बंद नहीं करेगा तो tap hole शार्ट लेंद मिलेगा कैस्टिंग रॉपर कोने टाइम में भी आपको दिक्कत होगा मतलब में full length नहीं मिलेगा tap hole पंचिर जैसा हो जाता है मतलब में metal आ जाता है proper tap hole फुल प्रेजर से नहीं कूलेगा उसका साथ में परनेज प्रेजर यह वोने का संभाव भी रहेगा कभी भी कैश्टिंग है कुलने का बाद है उसका जेट लेंथ टैपोल जेट लेंथ है कितना है अब्जरवेशन करना है अगर पाले कैस्टिंग है अच्छे से स्लाग ड्राइन नहीं होने पर अपनेज देख नहें है अगर देखनaggi का जेट लेंथ सबस्ता है बढ़ाना अगर नहीं बढ़ेगा तो continue poking करना है continue drilling dilimation से booking करके manual poking करके taphole pressure बढ़ाना है pressure बढ़ाते है साथ साथ में उसका jet देपवल का jet length नहीं आगे मतलब जितना लेंट बढ़ा सकें उतना लेंट बढ़ाना कभी कभी यह उसे वोट्ट मस्रूम पस हैं यह बैटने से कैस्टिंग है दिवार जैसे रहेगा उसको आट मैं बहर आने में दिकत होगा इसलिए F.E.O.S.A.O.2 जो भी है टैपूल के सामने ताने से उसको अच्छा से पुकिंग करके टैपूल प्रेजर से अच्छा टैपूल जेट से बाहर आना चाहिए मतलब है आप लोग है परने से कंडिशन है यह की जैसे देखना है स्टार्टिंग में मेटल टाइम में जितना टैपूल जेट है उतना जेट में स्लैग आने का बाद भी है उतना जेट में करना है मेंटिन करने से आपको टैपूल लेंस्ट कैस्टिंग में जितना फूल लेंथ मिलना है उतना लेंथ मिलेगा अपको टैपूल का अब्जर्वेशन है यह की चीज़े मतलब टैपूल लेंथ है मतलब है टैपूल जेट है टैपूल जेट मतलब है मेटल का जो पालिंग हो र उसका जेट है जितना लेंद रहेगा अगर डोट अने से जेट जैसे कम हो रहा है इसका मतलब है कि परने संदर है होलिंग का कपाश्टी बढ़ रहा है मतलब है होलिंग का मिट्रियल है वहां कंडिशन में मतलब रहेगा पूलिंग का मिट्रियल उधर रहेगा इसका मतलब है कि नेस्ट कैश्टिंग में मास पुशिंग यांडर परसं नहीं होगा यही देखना है जेट जितना लेंद बढ़ा सके ऊतना लेंद बढ़ा के आगे कंट्यू कैस्टिंग टुवर्स कैस्टिंग है आप को टैप WALL आपको नेस्ट क्यास्टिंग है अवी फुल लेंद आपको मिलेगा 100% मास अंदर जाएगा मतलब टैपोल शाट लेंद का कंडिशन आपको नहीं आएगा ऐसा इवरी क्यास्टिंग है मैनत करने से आपको अच्छा पोड़क्शन निकलेगा अच्छा पोड़क्टिविटी ट आप मिन्टिन करने से आपको परनेस लाइफ भी बढ़ेगा चार्जिस रेट भी जितना जाना है चार्ज वालेम का साथ है उतना जाएगा कोई दिकत नहीं होगा टैपोल लेंद है जैट चेंज नहीं होना चाहिए एवरी क्यास्टिंग है एवरी डे सीम लेंद मिन्टिन करने से आपको स्टिबुलाइज रहेगा मैटल स्टिबुलाइज हो जाता है कस्टमर रेकॉर्मेंट का जो किमिकल कॉमपोजिशन है वह भी आरम से मिन्टिन कर सकता है यहीं देखना है टैपोल रडी होने कबाद है आवा कैस्टिंग बंदोने तक है मैं जो पॉइंट्स बताया वहीं पउइंट्स मिन्टिन करने पर आपको परनटे से लाइब बढ़ेगा परनेस रेग्लर कंदिशन में चिलेगा फिरेग्लर कंदिशन में बिलकुल नहीं जायेगा टैपोल लेंग इंत करने से कोई भी प्राब्लम नहीं आएगा दिक्रत नहीं होगा धन्यवाद